स्वागत है आपके अपने चैनल All About Fastag में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। ऐसे साल में जब छत्तीसगढ़ और राजस्थान में चुनाव होने जा रहे हैं, राज्यों ने अपने कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ते डियरनेस अलाउंस में बढ़ोतरी की घोषणा की है। छत्तीसगढ़ सरकार ने अपने कर्मचारियों के लिए DA में लगभग पाँच प्रतिशत की बढ़ोतरी की है, जबकि राजस्थान ने पांचवें वेतन आयोग के आधार पर अपने कर्मचारियों का DA तीन सौ छियानवे प्रतिशत से बढ़ाकर चार सौ बारह प्रतिशत कर दिया है। छत्तीसगढ़ में महंगाई भत्ता डियरनेस अलाउंस फाइव फीसदी बढ़कर अड़तीस फीसदी हो गया है। इससे राज्य के खजाने पर सालाना लगभग एक हज़ार करोड़ रुपये का खर्च आएगा। इस कदम से करीब तीन दशमलव आठ शून्य लाख कर्मचारियों को फायदा होगा। अक्टूबर 2022 में छत्तीसगढ़ ने भी DA फाइव फीसदी बढ़ाकर तैंतीस फीसदी कर दिया था। राजस्थान में राज्य सरकार के कर्मचारियों और pension भोगियों को पांचवें वेतन आयोग के आधार पर जनवरी 2023 से अधिक DA मिलेगा। राज्य सरकार के कर्मचारियों और pension भोगियों के लिए DA और डीआर तीन सौ छियानवे प्रतिशत से बढ़ाकर चार सौ बारह प्रतिशत कर दिया गया है। मध्य प्रदेश सरकार ने महंगाई भत्ते डियरनेस अलाउंस में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी की घोषणा की है। अब राज्य में DA केंद्र सरकार के कर्मचारियों के बराबर हो गया। ओडिशा सरकार ने भी हाल ही में अपने कर्मचारियों और pension भोगियों के लिए महंगाई भत्ते डियरनेस अलाउंस में चार फीसदी बढ़ोतरी की है। कर्मचारियों और pension भोगियों के लिए DA थर्टी एट फीसदी से बढ़कर बयालीस फीसदी कर दिया गया है। बढ़ा हुआ DA इस साल तेईस जनवरी से लागू माना गया। पिछले महीने कर्नाटक में भी DA एक जनवरी 2023 से पूर्वव्यापी प्रभाव से DA में चार फीसदी की बढ़ोतरी की थी। कर्नाटक में DA इकतीस फीसदी से बढ़ाकर पैंतीस फीसदी कर दिया गया है। इससे पहले झारखंड और हिमाचल प्रदेश ने भी अपने सरकारी कर्मचारियों और पेंशनर्स के लिए वेतन में बढ़ोतरी का ऐलान किया था। मीडिया रिपोर्टों के अनुसार केंद्र सरकार अगले महीने जुलाई 2023 में महंगाई भत्ते डियरनेस अलाउंस DA में भी बढ़ोतरी कर सकता है, जिससे उनका वेतन बढ़ जाएगा। केंद्र सरकार के कर्मचारियों और pension भोगियों को बढ़ती महंगाई से राहत देने के लिए DA में तीन माइनस चार फीसदी की बढ़ोतरी कर सकता है। DA में साल में दो बार बढ़ोतरी की जाती है, जनवरी और जुलाई। आखिरी बढ़ोतरी की घोषणा मार्च 2023 में की गई थी, जो 1 जनवरी 2023 से लागू मानी गई थी। तब DA फोर फीसदी बढ़ाकर बयालीस फीसदी कर दिया गया था। अब रिपोर्ट्स के मुताबिक केंद्र सरकार DA में चार फीसदी की बढ़ोतरी का फैसला ले सकती है, जिसके बाद महंगाई भत्ता डियरनेस अलाउंस बढ़कर छियालीस फीसदी हो जाएगा। दोबारा मुलाकात होगी ऐसे ही किसी नए अपडेट के साथ।